Assalamualaikum, यह वाली वीडियो जो एक Numerical है, Radiative Transition Rate जो है Atomic and Monocular Physics में इसके अंदर एक Numerical दिया हुआ जो के Important है, उस पर यह वीडियो बना रहोंगे, वो किसे Solve करना है, We want to calculate the Radiative Transition Rate, इसको Solve करने से पहले जो है, वो एक दो Slides जो हैं, वो इससे पहले बहली देख रहे हैं, कि इनको जो रहत के अंदर चीज़े यूज़े हैं, उनका Terms का नाम क्या क्या है, सबसे पहले जो है, वो देख लेते हैं, कि Equations जो हमने Find करने है, Radiative Rate की, जो B है, सिर्फ B वो है Rate of Stimulated Emission B, और B not जो है, वो है Absorption Coefficient B not, जो B की Equation के अंदर आता है, तो हमें B की Equation जो है, Stimulated Emission निकालने के लिए, पहले जो है, Coefficient Absorption Coefficient Find करना पड़ेगा, और A जो है, वो Emission Coefficient है, Spontaneous Emission Coefficient, वो आगे चलके पर चलेगा, A की Value जो है, वो 1 over Tau होती है, और दुसरा जो है Tau, Tau जो है, वो Lifetime होती है, एक Level में किसी भी Electron की, for example, हम यहां से देखते है, we want to calculate the derivative transition for a hydrogen atom, transiting from the 2P to the 1S energy Level, जो है, एक Electron है, वो गया हुआ है, 2P Level पे है, फिलाल जो है, सब लेवल पे, शेल के जो सब शेल होते हैं, उनके अंदर 1S, 1, 2P इस तरह, वो तू 2P पे है, अब जो है, उसने वापिस आना 1S में, तो कितना टाइम जो है, वो 2P पे गजार सकता है, वो, उसे जो है, कहते हैं, उसकी लाइफ जो है, 2P to the energy level, where the lifetime of 2P state, जो है, lifetime of 2P state का मतलब है कि जब तक Electron 2P state में रहेगा उस टाइम को, तो वो रहेगा 1.6 nanosecond, जो है, वो जो है, वो दोनों 2P और 1S पे है, 10.2 electron volt है, वो और वी वांटो एलिटेट दा डेडियाटिव transition rates, के एक second में, जो है, 2P से, कितनी जो है, वो नीचे आ सकते हैं, एलेक्रों जो है, वो 1S में आ सकते हैं, तो कैसे solve करना है, असान सा जरीका, बी जो है, वो हमने, actually find करना, और जो है, वो बी के अंदर ही आता है, सबसे पहले जो है, आपने जो है, 2P और, जो है, वो 2S से जार और, एमिटिंग हो रही है, रेडियेशन की, क्यूंके 2P से लोर लेवल पारा तो एमिशन ही होगी, energy की, ताउ जो है, उसकी value दी भी है, ताउ जो है, वो यहां पे 1.6 nanometer है जो है, जो है, टू प का, lifetime है, 2P में जो है, electron 1.6 nanosecond, जो है, वो रुक यह वाहां पे, और, डेल्टा ए, जो है, energy दीवी है, 10.2 electron watts, बंदन 2P और 1S का difference, जो है, जो है, जो है, एम और है, जो है, जो है, आ जो है, फाइन धो है, जो है, जो है, वो बीनॉत में यू जो होता ह हमें बीच आई एक्शली वीजो है वह वन आवर टाव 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 जो है वह वन प्वाइंट सिक्स मुलिपलेवर टैन इस फर माइनस नाइन वह जाएगा इसको जाएगा इसको जाएगा और इस एकुल टू एच नियू जो फॉर्मला होता है उससे जो हम रेडिये टीड इन निकाल लेंगे जो भी जो फॉर्मिले में चाहिए हमें बी नॉट के और बी के फाइंड करने के उसके अंदर रेडिये टीड इनर्जी इसलिए यहां से निकलाएगी और एक दान रखना है यह एलेक्ट्रों वोल्ट में लेक्ट्रों को लाजमी जो है वो कनवर्ट कर लेन है दूसरी इसको मल्टीब्ला करके ऐलेक्ट्रों के चाहर्ट से एसे तो यह 10.2 आगया एक वाल्मस्ट इसको थोड़ी बहुत हो सकती है और अब बी नौट का फॉर्मुला जो है वो इसमें दिगा हुआ है वी नॉट जो है वह हमने पहले फाइंड करना है तूपाइब भी नहीं है यह जो है यह उट फ्रिक्वेंसी है वो ऑवर इस पाइग और 3 ऑवर सी स्केर है वी वेलॉस्ट्य होती है वी इसको लिए लेकिन इसे रेडियेदेट फ्रिक्वेंसी होती है ओई दिगिन और 3 और फोटे नियुच बुट करेंगे और इसमें ब्राइब आक्य तो यहां पे उन्हें नें एक्जांपल करके लिखा वाज इस तेल्स आज़ा था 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 पीछ जो पड़ा था पीछे जो हमने पड़ा था बी नॉट जो है एब्सॉर्पिशन कोफिशेंट है तो जब कोई टो इलेक्ट्रों जो है वह वन हैस में था फहले वह एब्सॉर्प करेंगा अंघी और टू पी में जाएगा तो बी होगा और तो पॉइंट थी फोर मुल्टिव लाबर टैंड इस टुपर पर एट टाइंज पर सेकिंड जो है वह एक्ट्रों उपर जा सकता है नर्जी जो है एक सेक्शन में डिवाइड करें एक सेक्शन को और उसमें से जो एक सेक्शन होगा ना वह समझ लें कि एक बार इलेक्ट्रोन वो उपर गया है इतनी बार बार जा सकता है एक सेक्ट अब जो है हमने दूसरा जो है सब्सक्राइब करना इसके लिए भी वही है बिसकर लेना यहां पर फॉमले थोड़े से लग रहे हैं कि यह नोटेशन नहीं है इसको मैंने यहां ब्सक्राइब है लाग रहे हैं भी जो है है वहाग हमने फाल्ड करना है emission radiative emission v prime is equal to h new cube यह दोनों का क्यूब है ओवर 8 यहां पर भी values put करेंगे तो आंसर आजेगा तक्रीबन 2.16 multiply by 10 h बार 8 पर सेकंड यह भी वह है कि 2.16 10 multiply by 10 पर 8 parts में अगर 1 second को divide करेंगे न तो उतनी बार electrons जो है वो 2p से 2 1 में आ सकता है क्योंकि b जो है वो radiation का है emission का है coefficient तो यह radiation कब दाएगा कि 2p से 1 में कब आएगा और बी नोट जो है यह absorption का है 1 ऐसे 2p में का कितनी बार जाओ सकता है एक second में यह कितनी इनर्जी कितनी बार energy जाओ अब्सॉर्ब करके transition कर सकता है एक second में